महागठबंधन की महिलाओं ने कृषि कानून के विरोध में किसानों के बंद के आह्वान को समर्थन करते हुए संभाल लिया है अपना मोर्चा। तस्वीर देखिए, यहाँ पे तमाम जो महागठबंधन की महिलाएं, चाहे कांग्रेस की हो या rjd की हो, तमाम जो महिलाएं हैं यहाँ पे खड़ी हैं और सरकार के घेरने में पूरी तरह से जुटी हुई है। जो बंदी का ऐलान किया गया इसकी दो मुख्य वजह है कि नए नए कृषि कानून, साथ ही साथ आपको बता दें कि निजीकरण को लेकर जो विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था उसी का भव्य रूप से आज यहाँ पे देखा जा रहा है कि जो नारेबाजी की जा रही है, सरकार को जगाने का काम किया जा रहा है। सबसे पहले बात करेंगे कांग्रेसी विधायिका क्या कहती है इस बारे में। क्या लगता है मैडम, लगातार आप लोग सड़कों पे हैं और अभी भी सरकार बात नहीं मान रही है, आप लोगों ने मोर्चा भी संभाल लिया है।
देखिए, लगातार हम लोग और किसान भाई विगत 10 महीनों से सड़कों पे हैं। सैकड़ों किसानों की जान चली गई, किसानों पे लाठियां बरसाई जा रही हैं। ये संवेदनहीन सरकार, मोदी की बीजेपी की सरकार, अडानी अंबानी की मित्र सरकार, ये संवेदनहीन सरकार को जगाने के लिए महागठबंधन के एक एक वर्कर आज सड़कों पे उतरे हैं और इनको बताना चाहते हैं कि ये लोकतंत्र है, लोकतंत्र में मनमानी नहीं चलेगी। आप सचेत हो जाइए, नहीं तो 2024 में तो आपको उखाड़ को फेंकेंगे ही। आप जल्द से जल्द किसानों की मांग को पूरा कीजिए, नहीं तो चरणबद्ध आंदोलन हम लोग करेंगे।
और कौन कौन से मुद्दे होंगे सरकार को घेरने के लिए?
महंगाई है, बेरोजगारी है, भ्रष्टाचार है, मुद्दा तो अनेकों है। आज देखिए, नौजवान अपने रोजगार के लिए सड़कों पे आए हैं, महिलाएं महंगाई से त्रस्त हैं इसलिए सड़कों पे आई हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, कोरोना के कारण लोगों का रोजगार चला गया है, लोगों का जीना मुहाल है। और ये है कि देश विदेश का सफर कर रहे हैं, टूर कर रहे हैं। और अब
यहाँ महिला विंग पूरी तरह से सरकार के खिलाफ में खड़ी है, तो क्या महिला सुरक्षित है?
यहाँ नहीं बल्कि गाँव, देखिए, महिला तो बिल्कुल सुरक्षित।
सवाल यह है।
एक घटना घटती थी तो ये लोग छाती पीटते थे, आज हर वो दूसरी महिला इनके सरकार में असुरक्षित है। गोपालगंज में देखिए, 3 साल की बच्ची के साथ गैंगरेप हो गया। वैशाली की मैं बात करती हूँ, एक बच्ची जहाँ इनका नारा है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, जो बेटी पढ़ने जाती है उसकी हत्या कर दी जाती है, 3-4 आदमियों द्वारा उसके साथ कुकृत्य किया जाता है। हर जगह महिलाएं असुरक्षित हैं।
तो क्या बेटियों को पढ़ने से रोका जा रहा है यहाँ पे?
देखिए, नरेंद्र मोदी जी कहते थे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और हमने देखा किस तरीके से हाथरस में बेटी का गैंग रेप करके उनका दिन में ही उनकी चिता को जला दी गई है। तो ये देश में जब से नरेंद्र मोदी की सरकार है, लगभग चाहे वो युवा हो, महिलाएं हो, किसान हो, मजदूर हो, सब लोग अपनी मांगों को लेकर के सड़कों पे उतरे हैं, क्योंकि ये सरकार चंद कहते हैं ना, मैं और तुम की सरकार है, यानी कि अडानी और अंबानी के साथ मिलकर के आरएसएस और बीजेपी की सरकार है, जो सिर्फ और सिर्फ अपना पॉकेट भरना चाहती है और बाकी देश की जनता जो है वो सड़कों पे प्रदर्शन करते रहे, किसान सड़कों पे प्रदर्शन करते रहे, इनको कोई मतलब नहीं है। जिस देश में जिस देश को जय जवान जय किसानों का देश माना जाता था, वहां पे हमारे किसान भाई 10 महीनों से प्रदर्शन कर रहे हैं और ये सरकार उनकी सुध नहीं ले रही है। तो ये बहुत शर्म की बात है।
तो ये बड़े शर्म की बात है। और भी महिलाएं इनसे ही बात करेंगे। जी जी कहिए।
ये बलात्कारियों को संरक्षण देने वाली सरकार है। कल रात की ही घटना, आज आप अखबार उठाएंगे, पहले पृष्ठ में आप देखेंगे कि एक गर्भवती महिला टहलती है और उसको पकड़ के उसके साथ गैंग रेप किया जाता है। ये कौन सी सरकार है? ये तो सरासर, मैंने आप जो बोल रहे हैं कि महिलाएं सुरक्षित है, इसमें बिल्कुल सुरक्षित नहीं है। और रहा और बेरोजगारी, अत्याचारी है तो कूट कूट के इनमें भरी हुई है कि सड़क देखिए आप किस तरह से नौजवान और युवा कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। और किसान तो अपनी खेती रहते हुए उनको इतना मजबूर कर दिया गया है कि वो बाहर जाकर के मजदूरी कर रहे हैं, उनको बंधुआ मजदूर बना दिया गया है। चलिए ठीक।
चलिए, तो तमाम महिलाओं से हमने बातचीत की और भी महिलाएं हैं, इनसे भी जुड़ेंगे। कि क्या लगता है आप लोग यहाँ पे बैठी हुई हैं, कौन कौन सी मांगे आपकी होगी जो महिलाओं के हित में होगी, ये बताएं।
हम लोग को, हम किसान की बेटी हैं, हम लोग अपने मांगे पूरी करने के लिए हम लोग धरना प्रदर्शन किए हैं। सभी महिलाएं एकता बना करके जब तक हम लोग को मांग पूरी नहीं होगी तब तक हम लोग सड़क से लेकर सदन तक विरोध करेंगे।
महिला विंग है, आप लोग महिला विंग ने यहाँ पे सरकार का घेराव कर रही है यहाँ पे, तो महिला के हित में क्या मांग होगी आप लोगों की? क्या महिला सुरक्षित है समाज में?
हम लोग सुरक्षित के लिए अपने सभी बेटी बहनों के लिए अपना मांग कर रहे हैं कि हम लोग को सुरक्षित रहे। और जब तक नरेंद्र मोदी और डबल इंजन की सरकार जो है, इन लोग की घटिया सरकार चल रही है, एक भी इन लोग का बात सच्चा नहीं होता है। अगर सच्चा होता तो दोनों का दो दो बच्चा होता। इसलिए हम लोग इनकी मांगे से हम लोग प्रसन्न नहीं है। जितने इनकी ऐलान हो रही है सब झूठी बातें हो रही है। जब तक हम लोग को मांग पूरी नहीं होगी तब तक हम लोग महिला बैठ करके ही अपना सड़क से लेकर सदन तक हम लोग विरोध करते रहेंगे।
चलिए, सड़क से लेकर सदन तक विरोध जारी रहेगा। आखिर विरोध का कारण क्या है और कब तक रहेगा, और महिलाओं के हित में कौन कौन सी मांग होगी आपकी?
जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा देश किसानों का देश है और हमारे अन्नदाता कई महीनों से सड़क पे लगे हुए हैं। उनके लिए जो ये काला कानून जो है हम लोग वापस लेने के लिए हमारा पूरा महागठबंधन सड़कों पे उतरा हुआ है और हम लोग लगे रहे जब तक ये गूंगी बहरी सरकार सुन नहीं लेती है, जब तक ये मान नहीं लेती है।
महत्वपूर्ण सवाल ये है कि क्या महिला समाज में इस वक्त सुरक्षित है? कल की भी एक बड़ी शर्मनाक घटना सामने आई है, ऐसे में क्या कहिएगा आप, महिला वाकई में सुरक्षित है या नहीं है?
बिल्कुल नहीं है, हम महिलाएं बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है इस डबल इंजन की सरकार में या फिर केंद्र सरकार के नेतृत्व में। हम लोग बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। हम लोग इसी के लिए हमारी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर उर्मिला ठाकुर जी के साथ हमारी कमेटी राष्ट्रीय जनता दल द्वारा गठित की जाती है और हम लोग उस टीम के साथ पूरे प्रदेश में, जहां कल ही हम आए हैं गोपालगंज से, जहां 3 वर्षीय बच्ची के साथ दुष्कर्म किया गया और वो बच्ची मैंने एकदम मरणासन स्थिति में थी। तो हम लोग पूरे प्रदेश में घूम घूम कर इस तरह की घटनाओं के लिए जा रहे हैं, उन पीड़िताओं से मिल रहे हैं। कोई बच्ची सुरक्षित नहीं, कोई महिला, 2 साल की बच्ची हो या 60 साल की महिला हो, कोई सुरक्षित नहीं है।
कोई सुरक्षित नहीं है। महिला सुरक्षा के लिए किन किन चीज़ों पर खासा ध्यान रखने की जरूरत होगी, इस पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि चर्चा करने से ही बात होगी और बात होगी तभी समाज में महिलाओं को सुरक्षा मिलेगी। जो स्थिति है अभी, क्या लगता है महिला सुरक्षित है समाज में? आप लोग महिला विंग है या सरकार का घेराव कर रही हैं?
बिल्कुल सरकार के घेराव कर रहे हैं। जो किसान के काला कानून आया है उस कानून के खिलाफ आज महिला भी सड़क पर है, क्योंकि सरकार जो है चंद मुट्ठी भर कारपोरेट के माध्यम से किसानों के अनाज पर, किसानों के खलिहान पर कब्जा करना चाहते हैं। उस अनाज से, उस खलिहान से सबसे ज्यादा महिला की रसोई प्रभावित होगी, महिला प्रभावित। इसलिए सारी महिला सड़क पर उतर करके नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ में चक्का जाम कर रहे हैं। आदरणीय नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जी के आह्वान पर, क्योंकि हमारे आदरणीय नेता हमेशा जन सरोकार के सवाल पर सड़क से लेकर सदन तक जो है अपनी जो है समर्थन देते रहते हैं। इसलिए जो है आज हमारे आदरणीय नेता tejashwi yadav जी राष्ट्रीय जनता दल इस बात को समर्थन किए हैं। और दूसरी बात, जहां सुरक्षा की बात है तो नीतीश कुमार इस डबल इंजन की सरकार में नरेंद्र मोदी के नाक के नीचे जब से निर्भया कांड हुआ है, इस पूरे देश में 2 साल की बच्ची से लेकर के 60 साल की औरत आज कोई सुरक्षित नहीं है। एक महीना में 500 महिलाओं के साथ छिनतई से लेकर के और छेड़खानी से लेकर के उसके साथ गैंग रेप और बलात्कार हो रहा है, हत्याएं हो रही है। और इस सरकार में, नीतीश कुमार की डबल इंजन की सरकार में महिला बहुत ही असुरक्षित है। मैं एक महिला अध्यक्ष हूँ, मैं फरदा गांव गई थी मुंगेर के 7 साल की बच्ची के साथ बलात्कार और हत्या हुआ। आप देख लीजिए, यहाँ सुप्रिया कांड हुआ है आपको वैशाली में, खुशबू के साथ जो है रत्तीग्राम में कांड हुआ। और इस तरह से मैं कल गई थी वहाँ पे, क्या कहते हैं, गोपालगंज गई थी। गोपालगंज के भैंसी गांव में जो है वहाँ पर भी जो है छोटी बच्ची के साथ बलात्कार और हत्या करने की कोशिश की गई। इसलिए इस राजपाट में कोई भी महिला सुरक्षित नहीं है। मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि हर 1 मिनट पर 3 महिला के साथ बलात्कार हो रहा है।
जी, लेकिन महंगाई भी है। पहले कभी प्याज 100 रुपये किलो होता है तो प्याज के दाम सुन के आंसू निकलते हैं, लेकिन अब किचन में भी आंसू निकलते हैं गैस के दाम सुन के। महंगाई इतनी बढ़, एलपीजी की कीमत बढ़ते जा रही है। एक महिला है, आप क्या कहेंगे इस पर?
निश्चित रूप से महिला सबसे ज्यादा प्रभावित है। नरेंद्र मोदी बोले थे उजाला योजना के तहत हम जो है महिलाओं को गैस दे रहे हैं। गरीब गुरबा महिला समझी गैस फ्री में मिलेगा, आज वर्षा के दिन में उसके पास जलावन भी जमा नहीं कर पाई और गैस भी नहीं मिल रहा है, तो वो जो है भूखी अपने रसोई को बंद करके भूखे जो है मरने के कगार पर है। आज मैं कह सकती हूँ नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार डबल इंजन की सरकार में झूठे वादे किया गया महिला के साथ, शराबबंदी के नाम पर आज होम डिलीवरी हो रहा है और रसोई जैसा जो 200 रुपये करुआ तेल, महिला को जो है दाल खोजती है तो नमक नहीं, नमक खोजती है तो करुआ तेल नहीं। आज जो है भूखमरी के कगार पर कमर तोड़ महंगाई ला दिया, डीजल पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमत, महिला सबसे ज़्यादा प्रभावित और तबाह है। डॉक्टर उर्मिला ठाकुर, प्रदेश अध्यक्ष, महिला प्रकोष्ठ।
ठीक है, तो तमाम मामलों को लेकर महिलाओं ने अपनी बात रखी है। आप हमें ये बताएं कि ये आप एक महिला है, सरकार को घेर रही हैं, महिला विंग यहाँ पूरी तरह से बैठी हुई है, लेकिन सब एक समस्या ये है कि एलपीजी की कीमतें बढ़ती जा रही है, सरकार से भी आप लोग नाराज हैं। क्या वजह है? पहले प्याज की कीमत से लोग रोते थे, आज गैस के दांत।
क्या सस्ता हो गया है? प्याज सस्ता हो गया है, तेल सस्ता हो गया कि तेल महंगा हो गया, प्याज भी महंगा हो गया, सब्जी भी हर चीज महंगा हो गया। गरीब कैसे जिएंगे? मोदी जी अपने घर से ला के देंगे क्या कि नीतीश जी अपने घर से ला के दे रहे हैं? हाँ? गरीब एबरा खाने पे सब ये कर रहा है, खाने खाने के लिए उन लोग को दाना ये नहीं है, तो क्या मोदी जी अपने घर से ला के दे रहे हैं? नीतीश जी तो अपने घर के ला के नहीं दे रहे। दूध अभी इतनी महंगा है कि मैं अपने बच्चे को दूध नहीं पिला सकती हूँ, क्या मोदी जी ला के देंगे? नीतीश जी ला के देंगे? ला के दे। ये बोलते हैं कानून, मोदी जी तो कहते हैं भाइयों बहनों हम तुम्हारे साथ हैं। कह देने से सिर्फ होता है, ऐसे कह देने से सिर्फ नहीं होता है। कहते हैं कि हर हर मोदी घर घर मोदी, यही मोदी जी का चाल है और नीतीश जी का यही चाल है।
समाज में क्या महिला सुरक्षित है?
बिल्कुल, उनके तो नीतीश जी या मोदी जी कहते हैं कि महिला सुरक्षा कहाँ है? बच्ची सबके साथ में बलात्कार हो जा रहा, रेप हो जा रहा, तो कहाँ से सुरक्षित है? बिल्कुल नहीं है,
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ करना कितना सही दिख रहा है?
कुछ भी नहीं है, सब गलत दिख रहा है बिल्कुल।
सब गलत। चलिए, तो यहाँ पे पूरी तरह से महिला विंग ने सरकार की पोल खोल दी है और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा है उसके लिए पोल खोल दी है। मूल रूप से आपको बता दें कि यह किसानों के आह्वान पे बंदी का ऐलान किया गया था, आह्वान किया गया था, इसके बाद महागठबंधन ने समर्थन किया, लेकिन इसके बाद बता दें कि निजीकरण को लेकर भी समर्थन किया था। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या सिर्फ किसानों का मुद्दा और निजीकरण ही मुद्दा था, और इसके अलावा और भी क्या मुद्दे थे? इन तमाम मुद्दों को लेकर महिलाओं ने, चाहे महंगाई का मुद्दा हो या फिर महिला सुरक्षा का मुद्दा या फिर तमाम मसलों को लेकर अपनी अपनी बात कही है। बाकायदा समझने वाली बात होगी कि क्या वाकई जो सरकार है अपना काम कर रही है और जो सरकार का नारा है वह कितना सक्षम दिख रहा है, कितना पूरा होता हुआ दिख रहा है। आप ऐसी खबरों के लिए बने रहे NBC 24 news के साथ। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।